अभी तो एग्ज़ाम भी आप देख रहे होंगे कि कैंसिल हो गया। तो आप सब अपना मनोबल बनाए रखें। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि किसी को अपना मनोबल कम करने की ज़रूरत नहीं है। एक वेरी अनफॉर्चुनेट होता है, इस तरह का घटना हो जाता है। पहली बार देखा है कि ऐसा कुछ हुआ है।
जी।
तो ये पार्ट ऑफ लाइफ है। आप जीवन में बहुत सारी समस्याएँ आती रहती हैं। आप लोग अपना मनोबल बनाए रखें और जिस इस पेस से आप तैयारी कर रहे थे, बिल्कुल आप उसी मनोयोग से लगातार मैंने चार चार मेंस लिखा, एक अधिकारी हैं। तो आपसे कोई मिलने आता है तो वो व्यक्ति कब बोलेगा कि एक अच्छा अधिकारी है? जब आप उसको जो मिलने आया उसको अच्छे से बिठाएंगे, इज्जत से बिठाएंगे, उसकी जो समस्या है उसको आप अच्छे से सुनेंगे। सबसे पहले तो सुनने के बाद अगर वो आपके कार्यक्षेत्र में आता है तो आप उसका वहीं पे समाधान कर देंगे। अगर वो आपके कार्यक्षेत्र में नहीं आता है तो सामने वाले को आप अच्छे से समझाएंगे कि आपके कार्यक्षेत्र में नहीं है वो और कहाँ पे उनका काम होगा, उनको अच्छे से आप logic।
Welcome to Nayan Ultimate. अभी हमारे साथ Vivek Deep सर है। सर का सिलेक्शन 64 BPSC में 104 चार रैंक के साथ हुआ था। इससे पहले यूपीएससी का भी इंटरव्यू दिए थे और कई पीसीएस वगैरह में मतलब इंटरव्यू दिए हैं, तो इससे हम बातचीत करेंगे और साथ में 67 BPSC के स्ट्रेटजी भी बात करने वाले हैं। तो आप सब लोग अंत तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में Telegram चैनल से भी आप लोग जुड़ सकते हैं। सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you.
एजुकेशनल बैकग्राउंड बताइए।
मेरा नाम Vivek Deep है और मैंने फिशरीज साइंस से ग्रेजुएशन किया है doctor Rajendra Prasad central agriculture university Pusa से।
जी।
और उसके बाद मैंने यूपीएससी का प्रिपरेशन मैंने स्टार्ट किया और आ, लगातार मैंने चार चार मेंस लिखा यूपीएससी का, एक बार इंटरव्यू भी दिया। अनफॉर्चुनेटली पाँच नंबर से मेरा नहीं हो पाया। फिर BPSC में आ, मैं साठ बासठ में आ, मेरी सिलेक्शन जो है कि रा, राजस्व अधिकारी के तौर पे हुई और मैं दनियावा में अंचल अधिकारी के रूप में कार्यरत था। दानापुर में भी मैं राजस्व अधिकारी के रूप में कार्यरत था। उसके बाद फिर मेरा सिलेक्शन सिक्सटी फोर BPSC में Dy.Sp के लिए हो गया। तो मैं अभी वर्तमान में राजगीर में पुलिस उपाधीक्षक की ट्रेनिंग ले रहा हूँ।
जी सर, थोड़ा सा BPSC एग्जाम के लिए कुछ स्ट्रेटजी बताइए। कई सारे ऐसे एस्पिरेंट होते हैं जैसे comment वगैरह आ रहे थे कि BPSC के लिए कुछ
देखिए, BPSC में सबसे पहले तो पीटी से शुरू करते हैं। सब लोगों को पता है कि BPSC में प्री का जो जो क्वेश्चंस आते हैं वो फैक्चुअल टाइप क्वेश्चंस आते हैं। तो उसमें हम लोगों को ये ध्यान रखना है कि पहले बेसिक कंसेप्ट को क्लियर कर लिया जाए सभी सब्जेक्ट का, इतिहास का, भूगोल का, नागरिक शास्त्र का, साइंस टेक का, इकोनॉमी का, जो बेसिक कंसेप्ट है एलेवन ट्वेल्थ के स्तर का, उसको कंप्लीट कर लिया जाए और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस की जाए। तो यही एक BPSC प्री में सफलता का मूल मंत्र है। आप अगर ज़्यादा इलेबोरेट होके पूछेंगे तो इतिहास में मैं बता सकता हूँ कि दो तीन किताब ज़रूर पढ़ना चाहिए। जैसे कि एंशिएंट में सबको पता है कि रामशरण शर्मा की किताब बुक है, मेडाइवल के लिए सतीश चंद्रा की बुक है और मॉडर्न के लिए विपिन चंद्रा की बुक है। तो इन तीनों किताबों को तो ज़रूर पढ़ना चाहिए। और इसके साथ साथ जो घटना चक्र प्रकाशन की जो क्वेश्चन बैंक आती है उसको बनाना चाहिए।
जी।
इसी तरह आप अगर राजनीति विज्ञान में देखें, जो भारतीय राजनीति है, इंडियन पॉलिटी, उसमें आप कोई एक बेसिक बुक से आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लें। हम लोगों ने लक्ष्मीकांत से पढ़ाई की थी, तो लक्ष्मीकांत से अगर आप एक बार कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं अपना, तो उसके बाद आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कहीं से भी कर सकते हैं। एक बार फिर से आप घटना चक्र की ही किताब का यूज़ कर सकते हैं। फिर उसी तरह आपका भूगोल भी है, तो भूगोल में एलेवन ट्वेल्थ तक की एन सी सफिशिएंट है, आप एन सी अच्छे से पढ़ लें। देखिए, भूगोल थोड़ा सा साइंस टाइप का सब्जेक्ट होता है, तो जब आप फिजिकल ज्योग्राफी वगैरह पढ़ते हैं तो एन में आप जैसे मान लो साइक्लोन पढ़ते हैं, एयर मास पढ़ते हैं, फ्रंट्स पढ़ते हैं, तो कोई कंसेप्ट कोरियोलिस फोर्सेस पढ़ते हैं, तो अगर कोई साइक्लोन वगैरह कोई कंसेप्ट आपको समझ में नहीं आता है, तो मेरे विचार से मैं ये करता था कि मैं यूट्यूब वगैरह पे कोई वीडियो देख लेता था या फिर मैं विकीपीडिया कर लेता था। तो कंसेप्चुअल क्लियरिटी ज्योग्राफी में जो है उसको आप नेट के थ्रू कर लीजिए और रेफरेंस बुक एनसीईआरटी को ही रखिए और एक बार फिर से वही घटना चक्र के क्वेश्चन बैंक बनाइए, तो मुझे लगता है कि ये क्लियर हो जाएगा।
मेंस की कुछ आंसर राइटिंग की बताइए रणनीति, इसे शुरुआत कैसे किया जाए?
देखिए, मेंस आंसर राइटिंग को आप सबसे पहले दो भाग में बांट के देखिए। सबसे पहले तो आपको एक बेसिक आंसर कैसा होना चाहिए।
जी।
एक बेसिक आंसर में एक भूमिका होनी चाहिए, फिर उसका एक बॉडी पार्ट होना चाहिए, फिर उसका कंक्लूजन होना चाहिए।
जी।
भूमिका संक्षिप्त होनी चाहिए। बॉडी पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी आंसर के लिए। तो उसमें आप ये कोशिश करें कि दो तरह से इसका आंसर लिखा जाता है। एक तो किसी भी टॉपिक को बहुत सारे डायमेंशंस में बांट के उत्तर करना चाहिए, जैसे कि कोई भी एक टॉपिक है तो उसका सामाजिक क्या है, आर्थिक क्या है, राजनीतिक क्या है, ऐतिहासिक क्या है, पर्यावरणीय क्या है, विदेश संबंध से कहाँ तक लिंक होती है, आंतरिक सुरक्षा से कहाँ तक लिंक होती है। तो किसी टॉपिक को इस तरह से अलग अलग डायमेंशन में बांट के आंसर देने का प्रयास करना चाहिए। और अगर कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, जैसे ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन है कि जैसे कि ट्रिपल तलाक सही है नहीं है, सामान्य नागरिक संहिता होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो ऐसे सवाल में आपका उत्तर एनालिटिकल होना चाहिए कि सामान्य नागरिक संहिता के पक्ष में जितने सारे बिंदु हैं उसको भी रखिए, जो उसके विपक्ष में बिंदु हैं उनको भी रखिए, ताकि वो दिखे कि आप एक बैलेंस विचार के व्यक्ति हैं, आपकी सोच जो है बैलेंस।
सर थोड़ा सा ऑप्शनल के बारे में बताइए कि ऑप्शनल का नए लोग कैसे चयन करें।
देखिए, मेरा स्पष्ट मानना है कि सबसे पहले कोशिश ये करनी चाहिए कि जिस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट हो, क्योंकि उस सब्जेक्ट के साथ आपको अगला दो तीन साल गुजारना है, उस सब्जेक्ट को आपको जीना है, तो जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, जो आपको अंदर से लुभाता हो, ऐसे ही सब्जेक्ट को ऑप्शन रखना चाहिए।
जी।
जो साइंस बैकग्राउंड के लड़के हैं उनके लिए मैं यही कहूँगा कि अगर वो अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट में, जैसे इंजीनियरिंग का कोई सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उसमें अगर वो कंफर्टेबल हैं, अगर उन्होंने अच्छे से ग्रेजुएशन में पढ़ाई की है, तो उनको निश्चित रूप से उनका अपना सब्जेक्ट लेना चाहिए। लेकिन अगर उन्होंने अच्छे से पढ़ाई नहीं की है, वो बहुत कंफर्टेबल नहीं है, तो मेरी सलाह ये है कि पहले वो जीएस पढ़ लें अच्छे से, जीएस में पढ़ते वक्त उनको खुद फील हो जाएगा कि कौन सा सब्जेक्ट उनको ज़्यादा कनेक्ट कर रहा है। जैसे किसी को इंडियन पॉलिटी ज़्यादा पसंद हो सकता है, किसी को इतिहास पसंद हो सकता है। तो वैसे में आपको देखना पड़ेगा कि आपको कौन ज़्यादा लुभा रहा है, तो फिर आप उसके साथ आगे कंटिन्यू कर सकते हैं।
इंटरव्यू की तैयारी बताइए कुछ कैसे करें BPSC वगैरह जिसका मेंस
देखिए, इंटरव्यू तो अभी चल भी रहा है। मैं लगातार पिछले sixty third, sixty four, sixty fifth और अभी सिक्सटी सिक्स चारों बैचों को मैं इंटरव्यू के लिए ट्रेन कर रहा हूँ विभिन्न माध्यम से। तो इंटरव्यू में आपको देखिए, सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि ये इंटरव्यू व्यक्तित्व का परीक्षण होता है, ये कोई नॉलेज का टेस्ट नहीं होता है। तो व्यक्तित्व क्या होता है? इंसान का व्यक्तित्व ये होता है कि जब आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं, जैसे मान के चलिए कि आप एक अधिकारी हैं, तो आपसे कोई मिलने आता है तो वो व्यक्ति कब बोलेगा कि एक अच्छा अधिकारी है? जब आप उसको जो मिलने आया उसको अच्छे से बिठाएंगे, इज्जत से बिठाएंगे, उसकी जो समस्या है उसको आप अच्छे से सुनेंगे। सबसे पहले तो सुनने के बाद अगर वो आपके कार्यक्षेत्र में आता है तो आप उसका वहीं पे समाधान कर देंगे। अगर वो आपके कार्यक्षेत्र में नहीं आता है तो वो सामने वाले को आप अच्छे से समझाएंगे कि आपके कार्यक्षेत्र में नहीं है वो और कहाँ पे उनका काम होगा, उनको अच्छे से आप लॉजिकली समझाएंगे। तो कुल मिला के अगर ऐसा व्यक्तित्व तो आपका है कि किसी बात, किसी आम जनता की बात को आप ध्यान से सुनते हैं, उनके समस्या के प्रति आप सेंसिटिव रहते हैं, आप उनका समाधान करना चाहते हैं, बस यही व्यक्तित्व चाहिए। तो आप इंटरव्यू बोर्ड में जब जाते हैं तो उनको देखना, वो ये देखना चाहते हैं कि आप सबसे पहले एक स्थिर व्यक्ति हैं या नहीं हैं, आप सवाल को ध्यान से सुनते हैं नहीं सुनते हैं। ऐसा नहीं है कि आधा सवाल में ही आप जवाब देने लग जाते हैं।
आगामी जो सिक्सटी सेवन BPSC होने वाला है सर, उसके जो एस्पिरेंट है, कुछ नए एस्पिरेंट है, उसको सर क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
अभी जो पीटी के लिए देने वाले हैं ना आप, मैं यही बोलूँगा कि अभी तो एग्ज़ाम भी आप देख रहे होंगे कि कैंसिल हो गया, तो आप सब अपना मनोबल बनाए रखें।
जी।
सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि किसी को अपना मनोबल कम करने की ज़रूरत नहीं है। एक वेरी अनफॉर्चुनेट होता है, इस तरह का घटना हो जाता है कभी-कभी। हम लोगों ने तो पहली बार देखा है कि ऐसा कुछ हुआ है।
जी।
तो ये पार्ट ऑफ लाइफ है। आप जीवन में बहुत सारी समस्याएं आती रहती हैं, आप लोग अपना मनोबल बनाए रखें और जिस इस पेस से आप तैयारी कर रहे थे बिल्कुल आप उसी मनोयोग से तैयारी में लगे रहें और मैं समझता हूँ कि आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा।